Hey guys, I am Shashank and welcome to Shashank study circle. तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं क्लास टेन की एक और वीडियो को लेकर, जिसमें कि आज हम 6.1 का चैप्टर का सॉल्यूशन करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस हमारे चैनल पर रेगुलर आती रहती है। तो चलिए उस चैप्टर में जो मैंने छोड़ दिया था, इस चैप्टर में आपको क्या है कि उसके बारे में थोड़ा पहले जानकारी ले लेते हैं, तब जाकर 6.1 हम बनाना स्टार्ट करेंगे। चलिए, कहता है कि भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुपद समरूप होते हैं यदि उनके सभी संगत कोण बराबर हों तथा उनकी संगत भुजाएं क्या हो, एक दूसरे के अनुपात में हो। चलिए इसके बारे में थोड़ा क्या है हम डिटेल से नॉलेज ले लेते हैं। चलिए तो देखते हैं आगे। चलिए तो ऊपर के क्या है कि नियम के आधार पर हम क्या है सबसे पहले दो समबाहु त्रिभुज हम क्या है ले लेते हैं। ठीक है, समबाहु त्रिभुज ले लेते हैं, समबाहु, ठीक है, समबाहु यानी नाम से ही पता चल रहा है कि सभी भुजाएं क्या हैं बराबर हैं। चलिए समबाहु त्रिभुज का शर्त है कि प्रत्येक ये साठ डिग्री है, तो इसके आधार पर क्या है सभी के सभी एंगल कितने होंगे साठ डिग्री के ही होंगे। ये भी साठ, तो ये भी साठ, ये भी साठ, यानी हम कस इसका नाम ले लेते हैं A B C P Q R. तो इसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि एंगल ए किसी भी इसके संगत भुज कोण ले लेते हैं, angle P, angle B angle Q के बराबर, एंगल सी है बराबर एंगल आर के बराबर। चलिए तो पहला हमारा शर्त हो गया कि उनके सभी संगत कोण बराबर हों। दूसरा कहता है सभी संगत भुजा एक दूसरे के अनुपात में, यानी देख लेंगे भुजा के अनुसार। चलिए तो हो जाए क्या कि ए बी यानी पहले शर्त के अनुसार क्या है हमारा सही हो गया। दूसरा शर्त क्या है कि ए बी भुजा पी क्यू के बराबर है, फिर क्या है बी सी भुजा, बी सी भुजा क्या है क्यू आर के बराबर है। इसी प्रकार ए सी भुजा क्या है पी आर के बराबर है। तो इस प्रकार क्या होंगे कि समबाहु त्रिभुज, हम जानते हैं कि समबाहु त्रिभुज क्या होते हैं कि एक दूसरे के क्या होते हैं समरूप होते हैं। चलिए क्योंकि ये क्या होता था अनुपात या समानुपात में हो, तो अनुपात में भी है समानुपात में भी है। तो क्या है कि समान संख्या वाले दो बहुभुज। चलिए अब इसके आधार पर हम क्या है कि दो वर्ग ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं दो वर्ग हम ले लेते हैं। चलिए वर्ग हमने क्या किया ले लिया। अब इस वर्ग में हमको क्या चेक करना चाहिए, इसका नाम लेते हैं पी क्यू आर एस, इसका नाम सी डी ई एफ ले लेते हैं। चलिए सबसे पहले इसमें क्या है कि हम इसकी कोण के बारे में देखेंगे कि क्या है कि कोण बराबर है या नहीं है। चलिए अगर कोण बराबर होगा तो क्या है इनकी भुजाएं क्या होगी समानुपात या अनुपात में हम क्या कर सकते हैं इसको ले सकते हैं। तो चलिए लिखना स्टार्ट करते हैं। इसके हिसाब से देखें तो हम जानते हैं कि इसका प्रत्येक एंगल क्या होता है, वर्ग का प्रत्येक एंगल नब्बे डिग्री होता है। यानी हम लिख सकते हैं कि एंगल पी जो होगा एंगल सी के बराबर, एंगल क्यू होगा एंगल डी के बराबर, एंगल एस होगा एंगल ई के बराबर, एंगल आर होगा एंगल एफ के बराबर। चलिए दूसरा शर्त में हम देखें तो भुजा के अनुसार देखें तो पी क्यू भुजा जो होगा सी डी के बराबर, फिर क्यू आर जो भुजा होगा डी एफ के बराबर, यानी देखिए ये भुजा इसके बराबर तो ये भुजा इसके बराबर, और देख लें एस आर भुजा किसके बराबर, ई एफ के बराबर, ठीक है। फिर देख लें हम ध्यान से तो बच गया हमारा पी एस भुजा किसके बराबर, सी ई के बराबर, पी एस भुजा सी ई के बराबर। तो इस प्रकार क्या है कि हमने क्या अभी जाना कि जो वर्ग भी होते हैं क्या होते हैं, एक दूसरे के समरूप होते हैं। तो इस प्रकार आप अपने मन से पंचभुज, षटभुज आदि आकृतियों में भी क्या कर सकते हैं, आप समरूप के गुणों को ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं चैप्टर की ओर। चलिए तो अब हम देखते हैं एक्सरसाइज 6.1। चलिए सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है, कहता है कोष्ठक में दिए शब्दों में से सही शब्द का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थान को भरिए। यानी पहला जो क्वेश्चन है कि जो भी कोष्ठक में दिए हुए हैं वर्ड, उसके अनुसार क्या है कि जो है आपको क्या है कि सही शब्दों को भरना है और जो नहीं है उसको छोड़ देना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे चैनल का हिस्सा बने ताकि आगे भी आपको क्या इसी प्रकार की जानकारी और आपको जो वीडियोस है वो मिलती रहें। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन कहता है कि सभी वृत्त, हमने याद कीजिए कि मैंने कुछ आपको नोट्स लिखाई थी कि जिसमें मैंने क्या है कि बताया था कि ये चार या पाँच हैं, आप याद कर लीजिए इसको क्या है कि आपको आगे वीडियो में काम आएगी। तो हम बताए थे कि सभी वृत्त क्या होते हैं, एक दूसरे के समरूप होते हैं, ना कि सर्वांगसम होते हैं। दूसरा है सभी वर्ग एक दूसरे के क्या होते हैं, समरूप होते हैं, सर्वांगसम नहीं होते हैं, क्योंकि सर्वांगसम होने के लिए आकृति और आकार दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। लेकिन क्या है कि इस समरूपता का क्या शर्त है कि समरूप में कहता है कि आकार क्या हो, सेम हो सकते हैं, लेकिन जो आमाप होंगे वो सेम हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। चलिए इस कहता है कि सभी समद्विबाहु, हमने बताया था कि समद्विबाहु त्रिभुज कभी भी एक दूसरे के सर्वांगसम या सम, सम, सॉरी समरूप नहीं होते हैं। चलिए तो हम लिखेंगे कि यहाँ पर क्या होते हैं कि सभी समबाहु त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप होते हैं, ठीक है। तो आप क्या कर सकते, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर सबसे पहले वो वीडियो देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका चौथा कि भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं। दो शर्त याद कीजिए कि हमने अभी जस्ट इसके पहले वीडियो में चर्चा की है और इस वीडियो में भी क्या है, स्टार्टिंग में मैंने उसी की चर्चा क्या है फिर से की थी। तो चलिए सबसे पहला है उनके संगत कोण क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या है कि उनकी संगत भुजाएँ, देखिए बराबर तो हो गया तो बचा क्या समानुपाती, तो भुजाएँ क्या समानुपाती या क्या होना चाहिए, अनुपात में होने चाहिए थे। चलिए तो ये हो गया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। कहता है कि निम्नलिखित युग्मों में के दो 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 भिन्न भिन्न उदाहरण दीजिए। क्या है कि नीचे जो आपका लिखे हुए हैं उसका क्या है कि आपको दो दो एग्जाम्पल क्या है लिखने हैं। पहला है आपका समरूप आकृतियाँ। तो अभी तक देखिए समरूप कौन कौन थे, वृत्त और वर्ग। तो यहाँ आप लिख सकते हैं वृत्त और वर्ग। चलिए यहाँ पर क्या है, ऐसी आकृतियाँ जो समरूप नहीं है। तो अभी जस्ट हमने बताया क्या है कि समद्विबाहु त्रिभुज क्या है, समद्विबाहु त्रिभुज क्या है, समरूप नहीं है। इसके अलावा और भी आप लिख सकते हैं, जैसे समानांतर चतुर्भुज ले लीजिए, क्या है समांतर चतुर्भुज, ये सब जो आकृतियां हैं वो क्या है, समरूप क्या है, नहीं है। तो इस प्रकार क्या है कि ये था आपका क्वेश्चन नंबर दो। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि बताइए कि निम्नलिखित चतुर्भुज समरूप हैं या नहीं। यानी आपको क्या है फिगर देखे क्या है कि एक आपको क्या है समानांतर चतुर्भुज दिख रहा है, एक आपको वर्ग दिख रहा है। तो हम हम अभी क्या जानते थे कि वर्ग क्या होते हैं, समरूप होते हैं, लेकिन क्या कहीं ऐसा आपने पढ़ा कि समानांतर चतुर्भुज और क्या है चतुर्भुज और वर्ग क्या होंगे, एक दूसरे के समरूप होंगे? तो नहीं। इसका उत्तर क्या है, डायरेक्ट आप लिख सकते हैं नहीं, क्या होंगे, समरूप नहीं होंगे। क्या होंगे, समरूप नहीं होंगे। ठीक है, तो ये था आपका एक्सरसाइज 6.1 का सॉल्यूशन। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।